जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है one third of one two zero six is what percent of one three four, यानी कि एग्जामिनर ने कहा है वन टू जीरो सिक्स का अगर मैं वन थर्ड निकालूं यानी वन बाई थ्री करूँ तो ये कितना हो जाएगा आपका फोर जीरो टू, ये बराबर होगा एक्स परसेंट, एक्स बाय में हंड्रेड, माना कि एक्स परसेंट निकालने के लिए बोला, इंटू में किसका वन थ्री फोर के बराबर, ठीक है। टू से काट दें, दो दूनी चार, जीरो दो एकम दो और दो छिक बारह, दो सत्ते चौदह, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन इंटू में थ्री मेरे पास टू जीरो वन आएगा, यानी कि थ्री is equal to में एक्स बाय में हंड्रेड, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड परसेंट आएगा एक्स की वैल्यू, यानी कि ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। सिंपल सी बात है, उसने कहा है कि भाई इसका वन थर्ड निकालो, मैंने वन थर्ड निकाल दिया, बराबर में क्या है इसका पूछा इसका कितना परसेंट होगा, तो इसका मैंने मान लिया कि वो एक्स परसेंट होगा, तो इसके साथ मैं एक्स परसेंट से मल्टीप्लाई कर दिया और बराबर इसके वन, इसके वन थर्ड के बराबर रख दिया। सोल्व करने पे जो एक्स की वैल्यू आई उतना ही परसेंट मेरा आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।